Subscribe करें W S Cube Tech programming channel, bell icon दबाएं और हमारे किसी भी वीडियो को मिस ना करें।
Hello friends, W S cube tech के चैनल पे मैं सुरेंद्र आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूं। आज c Language को यूज करते हैं हम लोग एक और अलग टाइप के पैटर्न को बनाने वाले हैं। तो आज का जो मेरा पैटर्न है वो कुछ इस टाइप से होगा। आज मैं जो है वो रो नंबर वन के अंदर कुछ स्पेसेस प्रिंट करना चाहता हूँ, लाइक वन टू थ्री फोर, और उसके बाद में मैं यहाँ पर प्रिंट करना चाहता हूँ फाइव। ठीक है, इसी टाइप से नेक्स्ट मैं लिखना चाहता हूँ फाइव फोर फाइव, नेक्स्ट रो में लिखना चाहता हूँ फाइव फोर थ्री, अगेन फोर फाइव। इस टाइप से एक मेरा पैटर्न बनाना चाहता हूँ फाइव फोर थ्री टू, ठीक है, और इसमें लिखना चाहता हूँ फोर जो भी है आपके पास, लाइक थ्री फोर और फाइव। इस टाइप से इसमें लिखना चाहता हूँ five four three two one two three four five. तो एक तो मेरे पास ये पैटर्न हो गया। इसके साथ साथ मुझे इसके नीचे का पार्ट और इंक्लूड करना है, तो इसके जो नीचे मुझे नेक्स्ट ऐड करना है वो स्पेस के बाद लिखना है फोर थ्री टू, ठीक है। तो ये आपको लिखना है यहाँ पर, मीन्स यहाँ से जो आप प्रिंट करने वाले हैं, अब मैं करने वाला हूँ इसी टाइप से फाइव फोर थ्री टू, ठीक है, थ्री फोर फाइव, इस टाइप से। नेक्स्ट लिखना चाहता हूँ five four three four five, next लिखना चाहता हूँ फाइव फोर फाइव और नेक्स्ट लिखना चाहता हूँ फाइव। मीन्स आज का जो पैटर्न है वो कुछ इस टाइप से बनाना चाहता हूँ। आप चारों साइड में फाइव देख पा रहे हैं, ठीक है। तो ये जो पैटर्न है, इस पैटर्न को कैसे बनाएंगे, यहाँ पर रो जो है आपके पास कहाँ से शुरू होगी, कॉलम कहाँ से शुरू होगा, स्पेसेस कैसे आपको सेट करना है, ये सारे जो पैटर्न्स के अंदर जो हम लोग देखने वाले हैं, ठीक है। तो इस सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इसके लॉजिक को लेकर। लॉजिक क्या होगा हम लोग जानते हैं, हमेशा हम लोग बस दो तीन चीजें सेट करते हैं, एक रो को, एक कॉलम को, एक स्पेस को, कुल मिला के तीन वेरिएबल से हम लोग यहाँ पर यूज में लेते हैं और इसके बेस पे ही हम लोग जो है अपना पूरा पैटर्न जो है वो कंप्लीट करते हैं, ठीक है। देखिए रो आपकी कहाँ से शुरू हो रही है, अगर इस केस में बात करें तो आपका कॉलम हमेशा फाइव से शुरू हो रहा है, कभी फाइव, कभी फाइव फोर, कभी फाइव फोर थ्री, कभी फाइव फोर थ्री टू, कभी फाइव फोर थ्री टू one. इसका मतलब ये हो चुका है कि जो आपकी रोज है ना, आपकी जो रोज है वो शुरू कहाँ से हो रही है, फाइव से, कहाँ तक जा रही है आपके पास वन, ठीक है। तो हम लोग देख सकते हैं रो आपकी फाइव से वन हो चुकी है। एक बार और देख सकते हैं आप रो, क्योंकि कॉलम जो है वो हमेशा फाइव से शुरू हो रहा है, प्रिंट जो है वो हमेशा फाइव से हो रहा है, तो कभी फाइव से फाइव, फाइव से फोर, फाइव से थ्री, फाइव से टू, फाइव से वन। तो हम लोग ये कह सकते हैं कि यहाँ तक जो है आपकी रो वो फाइव से लेकर के वन टाइम तक चल रही है, ठीक है। इसके बाद जब हम लोग यहाँ आएंगे वापस से एक और रो हमको सेट करनी पड़ेगी, तो कहाँ से शुरू हो रहा है, फाइव से टू, फाइव से थ्री, फाइव से फोर, फाइव से फाइव। इसका मतलब ये हो चुका है कि आगे हमको एक बार और जो है वो रो को सेट करना पड़ेगा, वो टू से सेट करेंगे हम लोग फाइव टाइम्स तक, ठीक है। चलो हम लोग क्या करते हैं, पहले एक बार हम लोग ये वाला इतना पार्ट बनाएंगे अभी, ठीक है, ये हाफ पैटर्न जो है वो बनाने वाले हैं। तो इसमें रो का तो हमें समझ में आ गया कहाँ से कहाँ तक जाएगी।
इसके बाद हमें प्रिंट करना है स्पेसेस, ठीक है। तो स्पेसेस कैसे आएंगे, फर्स्ट रो के अंदर, यानी कि रो नंबर जो फाइव है वहां पर अगर हम देखें तो टू थ्री फोर फाइव इस टाइप से अगर हम लोग देखें तो रो के अकॉर्डिंग हमारे पास स्पेसेस हो सकते हैं। नेक्स्ट रो में देखें टू थ्री फोर, क्योंकि रो फोर है, टू थ्री फोर इस टाइप से हमारे पास तीन स्पेस आ जाएंगे। नेक्स्ट रो में देखें टू थ्री, ठीक है, तो टू थ्री जो है आपके पास दो स्पेसेस दे जाएंगे। नेक्स्ट के अंदर अगर हम लोग करेंगे टू, तो टू आपके पास एक स्पेस आ जाएगा। तो मतलब हम लोग यहाँ पर ये कह सकते हैं कि आपका जो स्पेस है, ठीक है, वो स्पेस आपको कहाँ से सेट करना है, तो आप स्पेस को सेट कर सकते हैं। मैं स्पेस को सेट कर लेता हूँ यहाँ पे टू से, ठीक है। आपको जहाँ से करना है, मीन्स आप वन से लेकर के चल सकते हैं आर तक, आर टाइम्स तक, या आप जो है वो टू से भी लेकर के चल सकते हैं, बस फिर आपको इक्वल नहीं लगाना होगा, ठीक है। तो मैं एस पी को सेट कर लेता हूँ, S P equals to two से आपको चलना है यहाँ पर आर टाइम्स तक, ठीक है। तो आप ऐसा भी कर सकते हैं, स्पेस को टू से आर, स्पेस को अगर आप यहाँ से वन से शुरू कर रहे हैं तो आर माइनस वन तक ही आपको रखना पड़ता है यहाँ पे, ठीक है। इसी टाइप से स्पेसेस आपके हो चुके हैं। उसके बाद प्रिंट क्या करना है, तो कॉलम है, कॉलम आपका हमेशा कहाँ से शुरू हो रहा है, आपका कॉलम हमेशा फाइव से शुरू हो रहा है, कहाँ तक चल रहा है, आर टाइम्स तक चल रहा है, ठीक है। तो रो क्योंकि फाइव फोर थ्री टू वन उतना चल रहा है, तो अभी ना हम लोग पहले यहाँ तक प्रिंट कर रहे हैं five five four five four three five four three two five four three two one ऐसे, ठीक है। फिर उसके बाद में हम लोग जो है, यानी कि जब ये प्रिंट हो जाएगा आपका, तो ये वाला प्रिंट करेंगे five four five three four five two three four five ये वाला, ठीक है। तो अभी जो है आपने एक बार ये प्रिंट किया है। अब मैं इस पे आता हूँ, जैसे सपोज यहाँ पर आप थे फोर, ठीक है, तो यहाँ पर जब आप थे तो आपका जो रो है वो शुरू हुआ था फाइव से, ठीक है, रो आपकी फाइव है, कॉलम भी आपका फाइव है, यहाँ पर आपके पास रो हो गया फोर। अब देखो शुरू कहाँ से हुआ, फाइव फोर, यहाँ आया five four three, five four three two, five four three two one, मतलब जब ये लूप आपका फॉल्स होता है तो यहाँ पर वैल्यू हो जाती होगी थ्री, ठीक है, यानी कि फाइव फोर तब तक ठीक था, थ्री हुई कंडीशन फॉल्स, आप लूप से बाहर निकले। यहाँ पर थे तो क्या हो गया होगा, वैल्यू टू हो गई होगी, लूप से बाहर निकले। यहाँ पर वन, यहाँ पर जीरो, तो आप लूप से बाहर निकलते हैं। लेकिन प्रिंट क्या हो रहा है, जब भी आप बाहर निकलते हैं उससे प्लस टू वाली वैल्यूज, ठीक है। तो मैं इसके बाद क्या लिखने वाला हूँ कि जो c है, c equals to c plus two, मतलब कॉलम्स जो है आपके, आपको क्या करना है, दो यहाँ पर और ऐड करने हैं, और फिर कहाँ तक चलना है आपको, आर टाइम्स तक यहाँ तक चलना है, ठीक है। तो ये आपके पास हो गया एक तो ऊपर वाला पैटर्न, मीन्स ये हम लोगों ने हाफ पैटर्न यहाँ का लॉजिक जो है वो इतना डिस्कस कर लिया है। अब हम लोग जो है ये वाला पैटर्न देखने वाले, मीन्स नीचे का पैटर्न क्या होगा, तो इसमें अभी अभी हम लोगों ने डिस्कस किया था रो को लेकर के, रो आपकी कहाँ से शुरू हो रही है, तो रो टू थ्री फोर फाइव देख सकते हैं, क्योंकि कॉलम आपका हमेशा फाइव से शुरू हो रहा है, फाइव से टू तक, फाइव से थ्री तक, फाइव से फोर तक, फाइव से फाइव तक। तो कॉलम जो है वो फाइव से लेकर के रो के अकॉर्डिंग चलेगा। तो रो कहाँ से शुरू हो रही है, टू थ्री फोर फाइव, ठीक है।
इसके बाद में हम लोग सी भी लिख देते हैं एक बार, सी इक्वल्स टू आपके पास सी कहाँ से शुरू होता है, फाइव से, कहाँ तक, आर टाइम्स तक। तो यहाँ तक तो हम लोग देखें, यहाँ पर आपको एक स्पेस चाहिए, यहाँ पे दो, यहाँ पे तीन, यहाँ पे चार स्पेसेस की वैल्यूज जो है आपकी इंक्रीज हो रही है, ठीक है। तो आपको जो है रो के अंदर आते ही अपने स्पेसेस को भी सेट करना है। तो मैं स्पेसेस को भी लेता हूँ, एसपी आपका जो है वो कितना हो जाएगा, मीन्स एसपी जो है आपका यहाँ पे टू से लेकर के आर टाइम्स तक आप यहाँ ले सकते हैं, ठीक है। स्पेसेस भी जो है आपका, जैसे मैं यहाँ देख रहा हूँ आपके पास, तो ये सपोज टू से शुरू हुआ, टू से टू, टू से थ्री, टू से फोर, टू से फाइव, ठीक है। तो आपके पास जो एक, दो, तीन और चार स्पेसेस यहाँ आपके पास प्रिंट कर देगा, ठीक है। इसी टाइप से जब आप यहाँ से मीन्स जब यहाँ से आप बाहर निकल रहे थे, ठीक है, तो देखिए बाहर निकले कब थे, जैसे five four three two one हुआ होगा तब बाहर निकले होंगे। तो नेक्स्ट क्या प्रिंट हो रहा है, प्लस टू करके, मीन्स जो भी आपके कॉलम की वैल्यू है उसमें प्लस टू हो रहा है। जैसे यहाँ पर फाइव फोर थ्री, इससे जब बाहर निकले तो वैल्यू क्या रही होगी, टू, प्रिंट क्या हो रहा है आगे प्लस टू। तो आपको जो जब आप इस लूप से बाहर निकलते हैं, यानी कि जब आप इस लूप से बाहर निकलते हैं, कॉलम को सेट करना है c equals to c plus two से, और किसके अकॉर्डिंग चल रहे हैं, कहाँ तक चल रहे हैं आप, तो ये चल रहा है आपके पास कॉलम्स जो है, ठीक है। तो कॉलम्स को आपने सेट किया है और ये जो चलेगा वो चलेगा आपके आर टाइम्स तक, ठीक है। इस मीन्स ये जो है आपका चलेगा फाइव फाइव टाइम्स तक, ठीक है। C equals to c plus two आपने सेट किया है क्योंकि हर बार ये फाइव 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 तक चल रहा है, इस टाइप से c equals to c plus two करना पड़ेगा और फाइव टाइम्स तक ये आपका चलेगा। तो कुल मिलाकर के हमारे जो लॉजिक्स हैं वो सारे यहाँ पर क्लियर हो चुके हैं। तो बस इस लॉजिक को यूज करते हुए हम लोगों को अपने कोड को यहाँ पर क्रिएट करना होगा। अब इसका कोड क्या होगा, अब हम लोग कोड की तरफ मूव करने वाले हैं। तो इसका जो कोड है कुछ इस टाइप से होगा, आपको लिखना होगा हैश, आप लिखेंगे इंक्लूड, ठीक है, hash include S T D I O dot H, इस टाइप से आप अपनी एक हेडर फाइल को यहाँ इंक्लूड करते हैं। उसके बाद आप लिखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट काम है आपके पास वो है इंट मेन, यानी कि मेन फंक्शन आप यहाँ पर शुरू करने वाले हैं और मेन फंक्शन के लास्ट लाइन में जाके लिख देंगे रिटर्न जीरो, इस टाइप से, ठीक है। अब इसके अंदर क्या करना है, वेरिएबल्स बनानी थी आर, सी और स्पेस को लेकर के, ये भी आपने यहाँ पे कवर कर ली है, मीन्स तीन वेरिएबल्स आपने यहाँ पे डिक्लेयर कर दी है। अब इन वेरिएबल्स की वैल्यूज को सेट करते हुए आपको तो बस अपना लूप चलाना है, ठीक है। तो आपको बस ये ध्यान रखना है आर जो है कहाँ से शुरू हो रहा है, स्पेस कहाँ से शुरू हो रहा है, सी कहाँ से शुरू हो रहा है, इसी टाइप से अगेन सी कहाँ से शुरू हो रहा है, इस टाइप से जो है आप यहाँ पर अपने लूप बनाने वाले हैं। देखिए सबसे पहले मैं सेट करता हूँ रो की वैल्यू, आर कहाँ से शुरू हो रहा है, फाइव से, ठीक है, कहाँ तक चल रहा है हमारे पास, तो इसको मैं टर्मिनेट कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद क्या लिखना है, वाइल कहाँ तक चल रहा है आपके पास, वन टाइम तक, इसलिए आप क्या लिखेंगे, आप यहाँ लिखेंगे आर जो है आपके पास, ठीक है, r is greater than और इक्वल्स टू वन टाइम्स तक आपको चलते जाना है और इसके अंदर आपका आर जो है वो माइनस माइनस होता जाएगा। सिंपल सा काम है, कुछ खास काम नहीं किया आपने, आर को फाइव से वन टाइम तक चलाया है और जब भी आपकी रो चेंज होगी मीन्स फाइव फोर थ्री टू one, जब भी चेंज करोगे आप अपनी रोज को, आपको तो क्या लिखना है प्रिंट एफ के अंदर आपको जाके लिखना है केवल स्लैश एन, ताकि आप यहाँ पे न्यू लाइन को जो है वो प्रिंट कर सकें। तो देखिए यहाँ आपने जो है अपनी एक रो बनाई है, मीन्स सिर्फ रो का काम हुआ है। रो आपकी जो है वो फाइव फोर थ्री टू वन इस टाइप से आपकी केवल रो बनी है। अब उस रो के अंदर जैसे आप फर्स्ट वाली रो में सपोज रो नंबर फाइव में थे आप, ठीक है, तो वहां जब आप पहुंचे तो आपको वहां पे क्या करना है, पहले आपको स्पेसेस प्रिंट करने हैं, फिर आपको कॉलम प्रिंट करना है और फिर आप जो है आगे नेक्स्ट वापस कॉलम को प्रिंट करने वाले होंगे। तो देखिए मैं क्या करता हूँ, इस लूप में आते ही सबसे पहला काम है मेरा स्पेस को सेट करना। स्पेस कहाँ से सेट हो रहा है, आप चाहें तो वन से कर सकते हैं, वन से करेंगे तो आर माइनस वन तक लेना पड़ेगा, टू लेंगे तो अभी चल जाएगा, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, इसको स्पेस को सेट कर लेता हूँ, सपोज टू से सेट कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद आप क्या लिख देंगे, आप लिख देंगे वाइल, ठीक है, एस पी जो है वो इज लेस देन और इक्वल्स टू आर, इस तरीके से आपको इक्वल डालना पड़ेगा बस। और फिर उसके बाद आपका जो स्पेस है वो क्या हो जाएगा, इंक्रीज, ठीक है। इसमें क्या लिखेंगे, आपको लिखना है प्रिंट एफ और बस एक स्पेस क्रिएट करना, और उसमें कुछ खास काम है नहीं। ये क्या करेगा, आपका केवल स्पेस प्रिंट कर देगा, जो भी आपकी कंडीशंस है उसके अकॉर्डिंग आपकी जो स्पेसेस है, ठीक है, उसको ये प्रिंट करेगा। स्पेसेस आपके प्रिंट हो जाएंगे, उसके बाद आपको क्या प्रिंट करना है, तो देखिए स्पेसेस के बाद है आपके पास आपका कॉलम, सी को फाइव से आर टाइम्स तक आपको लेके जाना है, ठीक है। तो क्या करेंगे, इससे बाहर आते ही आपको सी को सेट करना है, क्या लिख देंगे, सी को आप सेट करेंगे फाइव, फिर आप क्या लिख देंगे वाइल, वाइल कहाँ तक लेके जाना है, तो आप लिख देंगे यहाँ पे वाइल सी जो है इज ग्रेटर देन और इक्वल्स टू आर, ठीक है, और इसके अंदर जो आपका सी है, ठीक है, सी आपका जो है वो माइनस माइनस हो जाएगा। अब इसके अंदर आप कुछ प्रिंट करेंगे, तो देखिए सी कहाँ से शुरू हुआ आपका, यहाँ पर, ठीक है, ये आपका सी है फाइव से आर टाइम्स तक जा रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से हमने जो है यहाँ पर अभी तक केवल सी को सेट किया है, बस इसमें प्रिंट करने वाले हैं। प्रिंट क्या करना है, तो प्रिंट करेंगे परसेंटेज डी, परसेंटेज डी के बाद जो है आप यहाँ पे क्या लिख देंगे सी, सी की वैल्यू को आपको यहाँ पर प्रिंट करना है। बस छोटा सा काम था, हो चुका है ये हमारा। तो इस तरीके से अभी जो है आपने वो थोड़ा सा एक पैटर्न का ब्लॉक बना दिया है, ठीक है। देखते हैं हम लोग एक बार क्या करते हैं, मैं इसको सेव करता हूँ, एफ इलेवन की को प्रेस करता हूँ, आप देखेंगे इसका जो आउटपुट है थोड़ा सा अभी आपको इसका आउटपुट दिखने वाला होगा, ठीक है, इस टाइप से। अभी हमको इसके साइड का एक और पार्ट ऐड करना है और फिर नीचे वाले ब्लॉक को भी ऐड करना है। तो देखिए जब आप इस कॉलम से बाहर निकलते हैं, मीन्स अगर हम लोग बात करें तो आपको यहाँ पर सेट करना होता है जो भी सी की वैल्यूज है, ठीक है, बाहर कहाँ से निकले थे। तो ये वाला जो पैटर्न है आपका, मीन्स ये वाला ब्लॉक जो है, ये वाला लूप है, आपको ये और सेट करना है, ठीक है।
क्या करेंगे सी को, तो मैं लिख चुका हूँ यहाँ पे सी जो है वो क्या करना है, सी इक्वल्स टू सी आपका प्लस टू हो जाएगा, ठीक है। इसी टाइप से आपको यहाँ पे लूप चलाना है। लूप में क्या लिख देंगे आप, while c is less than और इक्वल्स टू फाइव, इस तरीके से। और इसके अंदर जो आपका सी है वो इंक्रीज होता जाएगा और आपको यहाँ पर प्रिंट जो है वो वापस ये वाली लाइन को प्रिंट करवाना है, ठीक है। यानी कि ये जो है आपको प्रिंट करके देगा आपके कॉलम की वैल्यू। अगर अब अपन इस प्रोग्राम को फिर से एग्जीक्यूट करें तो देखिए आपका आउटपुट जो है कुछ इस टाइप से आ चुका होगा। अब हमको क्या करना है, इसके नीचे वाला जो पैटर्न है, ठीक है, मीन्स इसके नीचे का जो ट्रायंगल है उसको इसके साथ और ऐड करना है। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, अब ये देखिए ये हमारी जो रो वाला काम था, एक बार हमारा सारा काम कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब अब हमको क्या करना है, इसके बाद एक बार फिर से रो शुरू करनी है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या कर दूंगा, फिर से आर की वैल्यू को सेट करनी होगी, क्योंकि अभी हमने जो रो चलाया था, ठीक है, वो अभी कहाँ से कहाँ तक चलाया था, फाइव से वन। अब हमें क्या करना है, टू से फाइव लेके जाना है, मतलब अभी हमारा काम सिर्फ इतना ही हुआ है, आधा काम हुआ है। अब हमको ये इतना काम और करना है अभी, ठीक है। तो सी आर जो है अब आपका सेट होगा। आर क्या करना है, आर की वैल्यू सेट कर सकते हो आप टू, उसके बाद क्या लिख देंगे आप, लगाएंगे वाइल लूप, आर जो है is less than और इक्वल्स टू फाइव, और इसके अंदर जो आपका आर है, ठीक है, वो इंक्रीज हो जाएगा। पहले डिक्रीज हो रहा था, इस बार आपका आर जो है वो इंक्रीज होगा। और जब भी आपकी रो चेंज होती है, आप जानते हैं हमेशा हम क्या करते हैं, स्लैश एन, ताकि आप जो है आउटपुट पे भी न्यू लाइन जो है वो प्रिंट करवा सके, ठीक है। तो रो आपकी यहाँ पर जो है वो सेट हो चुकी है। अब हमें क्या करना है, इसके अंदर स्पेसेस और कॉलम्स को भी सेट करना है, ठीक है। स्पेस को सेट कर रहा हूं मैं, तो मैं लिख देता हूं एसपी जो है इस बार आपका टू से शुरू होगा। आप देख सकते हैं हमने लिखा भी था स्पेस टू से आर टाइम्स तक चल रहा है, इसलिए तो S P equals to two लिख देता हूं मैं। और फिर उसके बाद आपको फिर से लूप चलाना है, तो मैं लिख दूंगा कि एस पी जो है आपका वो कब तक चलेगा, इज लेस देन और इक्वल्स टू आर है तब तक चले, और इसके अंदर जो आपका एस पी है वो इंक्रीज होता जाए, ठीक है। तो स्पेस में हम लोग क्या करते हैं, हम लोग बस यहाँ पर जो है वो एक ब्लैंक स्पेस ले लेते हैं, स्पेसेस का काम भी आपका कवर कर लेता है। इसके बाद में आपको यहाँ प्रिंट कराने होते हैं अपने कॉलम्स, मीन सी की वैल्यूज जो भी है आपके पास, तो सी की वैल्यूज के लिए आपको लूप चलाना पड़ेगा, इसलिए आप सी को फिर से सेट करेंगे। तो देखिए सी हमने कहाँ से सेट किया, सी फाइव टू आर चलने वाले हैं, ठीक है। सी कहाँ से चलेंगे, फाइव, ठीक है। उसके बाद क्या लिख देंगे आप, वाइल सी जो है is greater than और इक्वल्स टू आर है तब तक चल जाए, और इसके अंदर जो है आपका सी वो माइनस माइनस हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या करना है, वही वाली लाइन है, ये वाली लाइन ही आप लिखने वाले हैं, जो भी आपको उसमें प्रिंट करना है, ठीक है, ये वाली लाइन ही आपको लिखनी है। आप चाहें तो इसको कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं, प्रिंट एफ के अंदर परसेंटेज दी, बस सी की वैल्यूज ही तो आपको यहाँ प्रिंट करानी है, तो आप उसको इस लाइन को यहाँ लिख सकते हैं, बस सी की वैल्यूज जो है वो यहाँ पर प्रिंट हो जाएगी, ठीक है। इसी टाइप से ये आपका जो है अभी मीन्स थोड़ा सा और पैटर्न आपका बन चुका है। अब बस मुझे यहाँ पर जो है वो प्रिंट करवाना है।
सी की वापस से, क्योंकि मैं अब यहाँ आ रहा हूँ, ठीक है, c equals to c plus two से लेकर के फाइव तक आपको आगे चलना है, ठीक है। तो c equals to c plus two करना है, तो मैं लिख दूंगा c equals to c plus two और फिर आपको जो है यहाँ पर एक लूप चलाना है, while c is less than और इक्वल्स टू फाइव है तब तक चलते जाइए और इसमें c को आपको इंक्रीज करना है। फिर इसमें भी वही वाली लाइन हो जाएगी आपके पास, बस आपको क्या करना है उसको यहाँ पर पेस्ट करना है। तो पेस्ट करने के लिए आप या तो, क्योंकि मुझे कॉपी पेस्ट करना है, आप चाहें तो कॉपी पेस्ट कर लीजिए या आप चाहें तो प्रिंट एफ में जाकर के लिख भी सकते हैं, कुछ खास काम नहीं है, परसेंटेज डी है और इसके बाद आपको सी की वैल्यूज को यहाँ पर प्रिंट कराना है कुछ इस टाइप से, ठीक है। तो पूरा पैटर्न मेरा बन चुका है, बस मुझे अपने पैटर्न को एग्जीक्यूट करना था। मैंने अपने पैटर्न को रन किया, रन करके देखा मुझे वैसे ही आउटपुट मिल चुका है जैसा कि मैं चाहता था। तो इस तरीके से जो है आज हमने एक और जो नए टाइप के पैटर्न को डिस्कस किया है, ठीक है, एक नए पैटर्न को समझा है, c Language को यूज करते एक और नए टाइप के पैटर्न को आज हम लोगों ने जो है एक डेवलप किया है। तो इसी तरीके से आगे के वीडियोस में भी जो है वो हम लोग कुछ और नए नए पैटर्न्स को डिस्कस करने वाले हैं। तब तक के लिए हमारे साथ बने रहिए, धन्यवाद।